You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और जहाँ भी होंगे अल्लाह के हिफ्ज़ अमान में होंगे और आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ matar aur tamater ki sabji, जो बहुत ही टेस्टी है। वैसे तो आप लोग भी बनाते होंगे, लेकिन हर इंसान के बनाने का जो तरीका है वो अलग होता है और टेस्ट भी, जायका भी अलग होता है। तो ये मैंने matar लिया है और matar को मैंने छील लिया। के लिए, इसके लिए मुझे मेन इंग्रेडिएंट चाहिए, वो है matar और tamater और कोरिएंडर लीव्स, धनिया की पत्ती। तो सबसे पहले मैं कढ़ाई में तेल डालूँगी, सरसों का तेल, और उसको मैं हीटअप करूँगी। देखें इधर मैंने matar को छील लिया है, tamater को काट लिया है और मेरा जो तेल है वो भी अब गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं एक प्याज को, मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने काट लिया है और काट कर मैं गरम तेल में इसको डाल दी हूँ। अब मैं प्याज के अंदर डालूँगी ये साबुत ज़ीरा है, ये साबुत ज़ीरे को मैं डाल दूँगी और प्याज के साथ इसको, ये भी प्याज के साथ साथ ये भी ब्राउन हो जाएगा। अब इसमें ये जो प्याज है अब ये ब्राउन हो चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी tamater. Tamater को मैंने काट लिया था तो अब इसको मैं डाल दूँगी और tamater को अच्छी तरह से इसमें पकाऊँगी। Tamater को मुझे अच्छी तरह से गलाना है तो अब इसमें मैं डालूँगी नमक। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से। अब इसको अच्छी तरह से पकने के बाद इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालेंगे और पेस्ट डालकर फिर इसको पकने देंगे। इसमें जो भी मसाला पड़ेगा वो एक साथ नहीं पड़ेगा। इसको चम्मच से अच्छी तरह से tamater को उसको कुचलेंगे ताकि वो अच्छी तरह से वो मिल जाए। अब इसमें डालेंगे हल्दी का पाउडर और अच्छी तरह से हल्दी का पाउडर डालकर इसको पकने देंगे। अब एक एक करके सभी मसाले को मैं इसमें डालूँगी। अभी मैंने डाला ज़ीरा पाउडर, अब मैं डालूँगी इसमें धनिया पाउडर। तो ये सभी मसाले को मैं अपने अंदाज से डालूँगी। अब जो मैंने धनिया और ज़ीरा डाला और जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाला तो इसको अच्छी तरह से मैं चलाऊँगी। Tamater के साथ साथ जो मसाले को मैंने डाला है वो मसाला भी अच्छी तरह से भुन जाएगा। अब इसमें मसाले को भुनने के बाद अब इसमें मैं डालूँगी रेड चिल्ली पाउडर। तो रेड चिल्ली पाउडर डालने के बाद फिर मैं अच्छी तरह से इसको tamater के साथ साथ इस मसाले को भूनूँगी ताकि मसाले का जो कच्चापन है वो भी दूर हो जाए और ये tamater के साथ पक जाए।
देखें कितनी अच्छी तरह से tamatar गल चुका है और tamatar के साथ साथ मसाला भी भुन चुका है। अब मैं इसमें matar को डाल दूँगी। तो matar को डालने के बाद मैं tamatar के साथ matar को भी अच्छी तरह से इसमें पकाऊँगी और इसमें ज़्यादा पानी नहीं देना है। Matar को tamatar के साथ अच्छी तरह से पकने दूँगी क्योंकि अभी जो tamatar का जो पानी है वो अभी भी है, तो इसलिए इसमें अभी पानी की ज़रूरत नहीं है। तो मैं इसको अच्छी तरह से matar, tamatar के पानी में ही इसको पकने दूँगी। तो देखें अभी भी tamatar का पानी है। अब मैं इस पानी इसमें डालूँगी। देखें अब tamatar का पानी खुश्क हो गया है और matar गला नहीं है, तो matar को गलने तक मुझे पानी की ज़रूरत है। तो मैं पानी इतना डालूँगी ताकि matar जो है वो अच्छी तरह से गल जाए। और उसके बाद अब मैं इसको ढक कर पकने दूँगी। अब matar गल गया है। अब इसमें कोरिएंडर लीव्स को मैं डाल दूँगी और कोरिएंडर लीव्स को डालने के बाद मैं इसमें हरी मिर्च को डालूँगी क्योंकि हरी मिर्च से टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो मैं साबुत हरी मिर्च को डाल दूँगी और ज़्यादा नहीं डालूँगी क्योंकि मैंने इसमें रेड चिली पाउडर डाला है, इसमें साबुत ही हरी मिर्च होगा। तो उसको डालने के बाद अब मैंने देखें ये ये अपना रंग बिल्कुल इस बिल्कुल तब्दील हो गया है और matar भी गल गया है। तो ये मेरा बहुत ही टेस्टी ये matar aur tamatar ki sabji बनके तैयार है। तो अब मैं इसे डिश आउट करूँगी। ये sabji रोटी और चावल दोनों के साथ ही बहुत टेस्टी लगता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें, शेयर करें, अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।